हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एकदम चटपटा और टेस्टी सा नाश्ते की रेसिपी। तो अगर आप कुछ टेस्टी और बाहर का कुछ खाना चाहते हैं चटपटा सा, तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये हमने एक कच्चा आलू लिया है और इसको हम क्या करेंगे, मीडियम वाला ग्रेटर ले लेंगे और इसको ग्रेट कर लेंगे आलू को। तो बिल्कुल ऐसे ही लच्छे हमें चाहिए, ज़्यादा मोटे भी ना हो और ज़्यादा पतले भी ना हो। तो ये पूरा हमने कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद इसे धो लेंगे। तो धो के हमने छन्नी में ही इसे लगा के रख दिया है। अब पानी में ही रखेंगे ताकि काले ना पड़े। तो ये पैन रख दिया हमने गैस में, इसमें दो चम्मच तेल डाल लेंगे। तो जो भी तेल आप यूज़ करते हो वही आप डालिएगा। उसके बाद थोड़ा सा आधी आधी छोटी चम्मच राई डाल लेंगे, आधी छोटी चम्मच धन वो सॉरी ये जीरा डाल लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा इसे भून लेंगे। तो ऐसे करके, और गैस को हम लो पे ही रखेंगे, नहीं तो ये मसाले जो हैं एकदम से जल जाएंगे। उसके बाद दो हरी मिर्ची डाल देंगे कट करके, तो हरी मिर्ची भी बारीक कट करके डालेंगे और थोड़ा सा इसे भी भून लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम कड़ी पत्ता डाल रहे हैं, तो कड़ी पत्ते को भी हमने थोड़ा बड़ा बड़ा कट कर लिया था, तो इसे भी थोड़ा सा भून लेंगे। कड़ी पत्ते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है नाश्ते में, हो तो आप ज़रूर डालिएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया भी इसी में डाल देंगे और थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल लेंगे। तो ये थोड़ा सा चिली फ्लेक्स हम डाल रहे हैं और थोड़ा सा धनिया कट करके बारीक बारीक उसे भी डाल देंगे और थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए इसे भी भून लेंगे। तो इसे भी भून लिया है। उसके बाद हम इसमें पानी डाल लेंगे और दो कप पानी हम इसमें डाल रहे हैं। उसके बाद थोड़ा नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद के अनुसार ही डालेगा। हमने आधी चम्मच नमक डाला है। इसे नमक को मिक्स कर देंगे और इसे उबाल आने देंगे। तो ये उबाल आ गया है। उसके बाद हम जो आलू रखे थे उसको हमने निचोड़ के अच्छे से पानी पूरा निकाल दिया है। तो इसे डाल देंगे और इसे पानी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे एक डेढ़ मिनट तक हम इसे कुक कर लेंगे। मतलब फिफ्टी परसेंट हमें इसे कुक करना है, पूरा नहीं पकाना है। तो एक डेढ़ मिनट तक हम इसे पका लेंगे। ये आप देखिए तो हल्के पक गए हैं ये। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, एक कप सूजी हम ले रहे हैं। तो दो कप हमने पानी डाला था, तो एक कप उसी उसी कप या उसी कटोरी से आप डालिएगा जिससे आप पानी लेंगे। तो दो कप पानी लिया था, एक कप हमने सूजी डाला है इसमें। तो इसी सूजी को ऐसे करके और गैस को हम लो पे कर देंगे ताकि सूजी भी थोड़ा पक जाएगी बढ़िया करके। तो ऐसे मसलते रहेंगे ताकि कोई गुठलियाँ ना हो इसमें।
तो ये आप देखिए अच्छे से मसलते हुए और लो फ्लेम पे ही इसे एक डेढ़ मिनट लगेंगे, बढ़िया सा डो बन जाएगा। तो ऐसे ऐसे ही अच्छे से सूजी को पकने देंगे थोड़ा, ऐसे ही मिक्स करते हुए। तो ये आप देखिए बढ़िया सा बनके तैयार हो गया है। तो गैस को हम बंद कर देंगे और इसे लेके चलते हैं। तो इधर हमने प्लेटर लिया है। प्लेटर में हम थोड़ा सा तेल डाल रहे हैं। आप जो भी प्लेट या कुछ भी थाली वगैरह जो भी हो उसमें आप ऐसे तेल लगा लीजिएगा। तो हल्का हल्का तेल लगा के ताकि जो नाश्ता है वो इसमें चिपके ना। उसके बाद हम ये डो इसमें रख देंगे और इसे बढ़िया सा सेट कर लेंगे। ऐसे करके किसी कटोरी से भी आप कर सकते हैं। तो बढ़िया करके और इसे बढ़िया सेट लगा लेंगे। तो ये आप देखिए हमने इसे बढ़िया करके सेट करके लगा दिया है। उसके बाद इसे 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो ये ठंडा हो गया है अच्छे से 10-15 मिनट हो गए हैं तो ये बढ़िया ठंडा हो गया है। उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे तो चाकू ले लेंगे और ऐसे करके आप जैसे भी आपको पीस पसंद हो आप वैसे में करिएगा। तो हम ऐसे ही कट करके आपको दिखा रहे हैं। तो ये हमने कट कर लिया है इसको। उसके बाद हम क्या करेंगे, ऐसे चाकू से इसे थोड़ा साइड से उठा लेंगे और ये आप देखिए बिल्कुल बढ़िया सा पीस निकल के आ रहे हैं। तो इसको हम ऐसे करके और ऐसे कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो इनको ऐसे ही भी सेक सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपने ऐसे कट करने हैं। तो ये आप देखिए बढ़िया से कितने अच्छे लग रहे हैं, आलू के लच्छे भी निकल के आ रहे हैं। तो इनको थोड़ा दबा लेंगे ऐसे करके और सारे ही बना के हमने तैयार कर दिए हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इधर हमने पैन रख दिया है। उसके बाद इसमें थोड़ा तेल डाल लेंगे। तो दो तीन चम्मच के करीब तेल डाल लेंगे। तो जैसे भी आप बनाना चाहो आप पूरे डीप फ्राई भी इसे कर सकते हैं। तो हम सेलो फ्राई इसे कर रहे हैं। तो थोड़ा गर्म होने देंगे अच्छे से तेल को और उसके बाद एक एक पीस करके इसको डाल लेंगे। तो ऐसे करके अब पूरे पे लगा लेंगे जितने भी आएंगे। तो ये बढ़िया से ज़्यादा ऑयली भी नहीं होंगे। और ये आप देखिए तो अब हम पलट लेते हैं इनमें। अच्छा कलर आने लग गया है। तो दो तीन बार ऐसे ही उलट पलट करके और बढ़िया सा इसे सेक लेंगे। वैसे तो सूजी और आलू पहले ही पक चुके थे, लेकिन इन्हें ऐसे करके फ्राई करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो ये देखिए आप कितना बढ़िया सा कलर भी आ गया है और एकदम बढ़िया से सिक गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं।
आप चाहें तो और भी इसे करारा कर सकते हैं। तो ये हमारा नाश्ता बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। तो ये आप देखिए, आप चटनी सॉस के साथ किसी के साथ ऐसे ही भी खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। Thank you.